ये रिक्वायरमेंट सऊदी अरेबिया के लिए रिक्वायरमेंट और बहुत सारे अच्छे अच्छे JOBS आ चुकी है। ईमार कंपनी के भी JOBS है और दुबई के लिए, मलेशिया के लिए, कुवैत के लिए और भी बहुत सारे कंट्री के लिए JOBS आ चुके हैं। दोस्तों वीडियो एंड तक देखना, वीडियो मिस मत करना, क्योंकि आपकी सूटेबल जॉब जो है मिस हो जाएगी। वीडियो एंड तक देखना, वीडियो मिस मत करना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर से आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी से सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट कर देना। फर्स्ट ऑल अभी से लाइक कर देना और चैनल पे न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को प्रेस कर लेना, अच्छा सा कमेंट कर देना, अभी से दोस्तों में शेयर कर देना। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। रिक्वायरमेंट जो है सऊदी के लिए रिक्वायरमेंट, इंटरव्यू आपका फिफ्टीन को रहेगा। इंटरव्यू इसमें से केरला में रहेगा। इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन, इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन के लिए रिक्वायरमेंट है। ऑफशोर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको इसमें से। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए। ईमेल आईडी है, कॉन्टैक्ट नंबर, सारा कुछ डिटेल है। ऑफिस इनकी कोची केरला में है, ऑफिस पर विजिट कर सकते हैं आप इसमें से। यह सऊदी के लिए ही रिक्वायरमेंट है, अर्जेंट रिक्वायरमेंट है। ऑनलाइन इंटरव्यू है, वीज़ा रेडी है इसमें से। इमीडिएटली डिपार्चर, केबल जॉइंटर के लिए रिक्वायरमेंट है। सैलरी आपकी टू थाउजेंड से लेकर two thousand five hundred Saudi riyal, eight hours की ड्यूटी, वो डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए। ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर है, ऑफिस इनकी चेन्नई में है। ये दुबई के लिए रिक्वायरमेंट है, सुपरवाइजर कम ड्राइवर गार्डनर के लिए रिक्वायरमेंट है। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर देना, ईमेल आईडी है, कॉन्टैक्ट नंबर। ये अबू धाबी के लिए रिक्वायरमेंट है, विजिट टू एम्प्लॉयमेंट वीज़ा रहेगा। ये house electrician, tiles mason, labour के लिए रिक्वायरमेंट है। इसमें दोनों पासपोर्ट के लोग चलेंगे, E C R and E C N R. दस घंटे की ड्यूटी रहेगी। अकोमोडेशन ट्रांसपोर्टेशन रहेगा, टू इयर्स का कॉन्टैक्ट पीरियड रहेगा। डॉक्यूमेंट आपके मेल कर दीजिए, ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर है। ये कतर के लिए रिक्वायरमेंट है, रिक्वायर फॉर रिपीटेड कंपनी का जॉब है। सीवी सिलेक्शन होगा, इंटरव्यू हो जाए उसके बाद में टेलीफोनिक में telephonic interview. Tiler flat lock machine, document आपके सेंड कर दीजिए। Email ID, contact number, WhatsApp number भी है। ये सऊदी अरेबिया के लिए रिक्वायरमेंट है, अर्जेंटली रिक्वायरमेंट है। वीज़ा प्रेजेंट रेडी है, urgently departure, safety officer, pipe fabricator, boom truck driver, instrument technicians के लिए डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए। ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर है। ये एरमको का प्रोजेक्ट है सऊदी का। Civil QC inspector, asphalt batching plant QC inspector, plant concrete batching QC inspector के लिए रिक्वायरमेंट है। डॉक्यूमेंट सेंड कर दीजिए, ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर है। ये रिक्वायरमेंट जो है अर्जेंटली रिक्वायरमेंट है। स्लोवेनिया के लिए रिक्वायरमेंट, टीआईजी वेल्डर के लिए रिक्वायरमेंट है। बारह सौ यूरो से लेकर चौदह सौ यूरो तक सैलरी रहेगी। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए, ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर। ये कतर के लिए रिक्वायरमेंट, इंटरव्यू आपका त्रिची में रहेगा सिक्सटीन को। Welding charge hand, QA assistant, painting charge hand, data entry, CNC programmer, forklift operator, बहुत सारे JOBS है, पैकर हो गया, फोर्कलिफ्ट हेल्पर हो गया, gas cutter, tank welder, office boy cleaner के लिए रिक्वायरमेंट। डॉक्यूमेंट आपको सेंड कर देना, ईमेल आईडी कॉन्टैक्ट नंबर है। ये दुबई के लिए रिक्वायरमेंट है, रियल इस्टेट की कंपनी का जॉब है, मल्टीनेशनल ग्रुप है इनका। इसमें से रिलेशनशिप मैनेजर, टेलीसेल्स एग्जीक्यूटिव के लिए रिक्वायरमेंट है। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर देना, ईमेल आईडी कॉन्टैक्ट नंबर सारा कुछ डिटेल है इधर। ये रिक्वायरमेंट मलेशिया के लिए रिक्वायरमेंट है। Kerala cook, waiter, sweet master, assistant master के लिए रिक्वायरमेंट। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर देना, ईमेल आईडी कॉन्टैक्ट नंबर। ये वेटर के लिए रिक्वायरमेंट है मलेशिया के लिए, डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए, ईमेल आईडी कॉन्टैक्ट नंबर है। ये दुबई के लिए रिक्वायरमेंट है, लाइट ड्राइवर्स के लिए रिक्वायरमेंट है। ये कोरियर की कंपनी है इनकी। सैलरी दो हज़ार से लेके ढाई हज़ार दिरहम तक सैलरी रहेगी। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए, ईमेल आईडी है, मेल कर दीजिए, कॉन्टैक्ट नंबर है। ये दुबई के लिए रिक्वायरमेंट है, लीडिंग कंपनी का जॉब है, टेक्निकल हेल्पर के लिए रिक्वायरमेंट है, डॉक्यूमेंट आपके मेल कर दीजिए। ये ईमार कंपनी का जॉब है, ईमार बहुत ही बड़ी कंपनी है, अच्छी कंपनी है। इसमें से रिक्वायरमेंट जो है वैलेट पार्किंग ड्राइवर्स के लिए रिक्वायरमेंट है ये, और सैलरी अच्छी रहेगी, फूड अकोमोडेशन रहेगा, फूड अकोमोडेशन फ्री रहेगा। डॉक्यूमेंट आपका सेंड कर दीजिए, ईमेल आईडी कॉन्टैक्ट नंबर है। ये रिक्वायरमेंट जो है सऊदी के लिए रिक्वायरमेंट है, अकाउंटेंट के लिए रिक्वायरमेंट, डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए, ईमेल आईडी कॉन्टैक्ट नंबर है। ये रिक्वायरमेंट सऊदी अरेबिया के लिए रिक्वायरमेंट है, एडमिन ऑफिसर्स के लिए रिक्वायरमेंट है, डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए। का व्हाट्सअप नंबर है, वेबसाइट है, कॉन्टैक्ट नंबर है। सेम कंसल्टेंसी की रिक्वायरमेंट है, मेडिको बोल के, मेडिको। इसमें डिटेल मेंशन नहीं किया गया है, डिटेल सेम ही है। ये रिक्वायरमेंट में जो डिटेल है वही डिट वही रिक्वायरमेंट के डिटेल सेम ही है वो रिक्वायरमेंट के भी, मतलब दोनों बहुत सेम कंसल्टेंसी की रिक्वायरमेंट है, अकाउंटेंट की भी एंड एडमिन ऑफिसर की, दो दोनों भी सेम रिक्वायरमेंट है, दोनों सेम कंसल्टेंसी की रिक्वायरमेंट है। इसलिए नंबर एक में मेंशन किया गया है, अकाउंटेंट अकाउंटेंट जो रिक्वायरमेंट है वो नंबर पर ही आप जो है एडमिन जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोनों कंसल्टेंसी सेम ही है, ईमेल आईडी कॉन्टैक्ट नंबर है, इसी कॉन्टैक्ट नंबर ईमेल आईडी पर आप जो है मेल कर सकते हैं, आपके डॉक्यूमेंट सेंड कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, ये एडमिन जॉब के लिए भी, एडमिन ऑफिसर के लिए।
यह सऊदी के लिए रिक्वायरमेंट है, ऑयल एंड गैस कंपनी का जॉब है। स्टोर कीपर के लिए रिक्वायरमेंट है। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए, email ID, contact number, WhatsApp number है, एम्प्लॉयमेंट आपका वीज़ा रहेगा इसमें से। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए अभी का अभी। ये दुबई के लिए रिक्वायरमेंट, इंटरव्यू आपका बेंगलुरु में रहेगा इसमें से एटीन्थ को। सेमी गवर्नमेंट फैसिलिटी मैनेजमेंट की कंपनी है दुबई के अंदर। Electrician, plumber, AC technician, multi technician, HVC technician, swimming pool technician, chiller technician, facility engineer के लिए रिक्वायरमेंट। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए, ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर है। यह सऊदी अरेबिया के लिए रिक्वायरमेंट है। असिस्टेंट मैनेजर, डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए इनको, ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर, सारा कुछ डिटेल है। ये यूरोप के लिए रिक्वायरमेंट, इंटरव्यू आपका सेवनटीन को रहेगा, चेन्नई में, त्रिची में एटीन को इंटरव्यू रहेगा। ये फैक्ट्री हेल्पर के लिए रिक्वायरमेंट है। पैकिंग का काम रहेगा है, चिकन पैकिंग का, फ्रोजन एंड चिकन पैकिंग का काम रहेगा है। सैलरी आप फिफ्टी से लेकर सिक्सटी फाइव थाउजेंड तक रहेगी सैलरी आपकी। नौ घंटे आपको काम करना पड़ेगा, ओटी रहेगा और फूड फ्री में दिया जा रहा है। टू इयर्स का कॉन्टैक्ट रहेगा, एज लिमिट ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी एट है। डॉक्यूमेंट आपके मेल कर दिए, ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर है। ये सऊदी के लिए रिक्वायरमेंट, सऊदी अरेबिया के लिए डिलीवरी ड्राइवर्स के लिए रिक्वायरमेंट है। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए, ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर है। और जो भी रिक्वायरमेंट में कंसल्टेंसी का डिटेल नहीं होता है, जैसे कि इनका लाइसेंस नंबर मेंशन नहीं किया होता है और थोड़ी कंसल्टेंसी का नेम मेंशन नहीं किया हो, सिर्फ कॉन्टैक्ट नंबर ही होता है, वो कंसल्टेंसी में आप एक बार कॉल करके पता लगाना, कंसल्टेंसी का नेम, लाइसेंस नंबर, सारी कुछ जानकारी लेना, इन्फॉर्मेशन लेना और गूगल मैप्स पर जाके इनके रिव्यूज़ रीड कर लेना अच्छे से। फर्स्ट ऑल आप कंसल्टेंसी का नेम पूछना, अगर से कंसल्टेंसी का नेम मेंशन नहीं किया होता है तो ये कंसल्टेंसी का नेम इधर मेंशन किया है, लेकिन फिर भी आप कॉल करके पूछना, पूछकर कंसल्टेंसी का अच्छे तरह से रिव्यू लेना एक बार। इन्फॉर्मेशन फर्स्ट ऑल कॉल करके बात करना इनसे, इन्फॉर्मेशन लेके आपको फिर से अच्छे तरह से डिसाइड कर लेना है, रिसर्च करना है और एक भी रुपये भी आपको देना नहीं है दोस्तों, वीज़ा के नाम पे, मेडिकल के नाम पे अप्लाई करने के टाइम पे। इंटरव्यू होने के बाद ऑफर लेटर आता है, वीज़ा आने के बाद वीज़ा अच्छे से वेरीफाई करवाना, उसके बाद ही आप सर्विस चार्ज के बारे में बात करना। और अप्लाई करने से पहले कंसल्टेंसी के बारे में और कंपनी के बारे में रिसर्च कर लेना और कंपनी का नेम भी इनसे पूछना। आप कॉल करके बात करेंगे, थोड़ी कंपनी का नेम डायरेक्टली मेंशन किया होता है, देख सकते हैं आप, मैं बताता हूँ आपको अभी।
देखिए कंपनी का हमने मेंशन किया है। ये कंपनी का भी, ये कंपनी के बारे में भी रिसर्च करना अप्लाई करने से पहले जॉब के लिए। और थोड़ी रिक्वायरमेंट में कंपनी का नेम मेंशन नहीं किया होता है, कंसल्टेंसी डायरेक्टली आप कॉल करके पूछ सकते हैं कंपनी का नेम पूछकर। कंपनी के बारे में भी रिसर्च कीजिएगा, इनके रिव्यूज़ रीड कीजिएगा। गूगल मैप्स एप्लीकेशन पर जाके सर्च करेंगे तो आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। रिव्यूज़ चेक कर लेना, रिव्यूज़ रीड कर लेना। ज़्यादातर आपको पॉजिटिव रिव्यूज़ मिले तो ही आप जॉब के लिए अप्लाई करना, नहीं तो आप जॉब के लिए नहीं अप्लाई करना। दोनों मतलब कंपनी के बारे में भी चेक कर लेना और कंसल्टेंसी के बारे में भी आप चेक कर लेना। दोनों आपको सही लगे तो ही आप जॉब के लिए अप्लाई करना, नहीं तो अप्लाई नहीं करना। वेट कर लेना और भी अच्छी जॉब की रिक्वायरमेंट आने तक। और ये कंसल्टेंसी के बारे में अच्छे तरह से वेरीफाई कर लेना। ये कुवैत के लिए रिक्वायरमेंट है। Project manager, agriculture engineer, mechanical engineer, safety supervisor, quantity surveyor, security, data entry, machinery operator, mechanic, office boy, driver के लिए रिक्वायरमेंट। ईमेल आईडी मेल कर दीजिए। और दोस्तों एक बात मैंने, मैं आपको बताना भूल गया, आपको जो है इंटरव्यू होने से पहले मेडिकल कुछ भी नहीं करवाना है। मतलब इंटरव्यू होने, सिलेक्शन होने के बाद में ही आपका जो भी प्रोसेस रहता है वो रहता है, लेकिन इंटरव्यू के पहले, सिलेक्शन होने से पहले आपको कुछ भी मेडिकल नहीं करवाना। कुछ भी आपको एक रुपया भी वीज़ा के नाम पे, मेडिकल के नाम पे, ऑफिस के रजिस्ट्रेशन के नाम पे, agent के रजिस्ट्रेशन के नाम पे, कंसल्टेंसी की रिक्रूटमेंट फ़ीस के नाम पे कुछ भी एक रुपया भी देने की ज़रूरत नहीं है। अप्लाई करने का फ्री ऑफ कॉस्ट है, सिर्फ आपके सॉफ्ट कॉपी की डॉक्यूमेंट की ही रिक्वायरमेंट होती है। मतलब आपके जो भी डॉक्यूमेंट रहते हैं वो स्कैन कॉपी की ही ज़रूरत होती है उनको इंटरव्यू के लिए। और इंटरव्यू पर जाने के टाइम पे आपको सिर्फ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाके उनको बताना पड़ता है, बता के इंटरव्यू देने के बाद में आपके डॉक्यूमेंट आप लेके आ सकते हैं। थोड़ी कंसल्टेंसी की डिमांड रहती है कि डॉक्यूमेंट ओरिजिनल वो लोग ही इंटरव्यू होने के बाद में, सिलेक्शन होने के बाद में वो लोग के पास ही रख लेते हैं आपका ओरिजिनल पासपोर्ट जो है, सिक्योरिटी पर्पस। लेकिन अब वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट देने से पहले आपका सिलेक्शन होने के बाद में जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पूछा जाता है आपको, पूछने के बाद भी आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट देने के लिए मना की जगह से ज़रूरी देने के लिए बोले तो कंसल्टेंसी के बारे में एक बार अच्छे तरह से चेक कीजिएगा। आप जो है अच्छे तरह से रिसर्च कीजिएगा, चेक करके उसके बाद में आप डॉक्यूमेंट दे सकते हो, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो है, क्योंकि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो है सिक्योरिटी पर्पस आपको पूछा जाता है कंसल्टेंसी की तरफ से या कंपनी की तरफ से, क्योंकि उस टाइम पे आप वीज़ा आने के बाद में नहीं जाएंगे तो जो भी चार्ज रहेगा वीज़ा का वो कंपनी को पे करना पड़ता है। आप नहीं जाएंगे तो उनको लॉस हो जाएगा और कंसल्टेंसी की भी रिपुटेशन ख़राब हो जाती है और कंसल्टेंसी को भी आप पे करना पड़ता है। कंसल्टेंसी कुछ भी पे नहीं करना पड़ता, सिर्फ कंसल्टेंसी की रिपुटेशन ख़राब होती है, कंपनी को पे करना पड़ता है। कंपनी आपके ऊपर इन्वेस्ट करके वीज़ा जो है इशू करती है, लेकिन आप नहीं जाते तो उनकी रिपुटेशन भी ख़राब होती है और उनके वर्क के लिए जो हायरिंग करते हैं उनका जो वर्क भी रहता है वो पेंडिंग पड़ जाता है। फिर दूसरे जो फिर दूसरे पर्सन आने तक वो लोग वेट करना पड़ता है उनके प्रोजेक्ट के लिए। इसलिए आप सोच समझ कर अप्लाई करना और इंटरव्यू होने के बाद भी इंटरव्यू होने के बाद ही ऑफर लेटर आने के बाद कंपनी के बारे में चेक कर कर और ऑफर लेटर भी आप चेक करवा सकते हैं, ओरिजिनल है या डुप्लीकेट, क्योंकि ऑफर लेटर भी बहुत सारे डुप्लीकेट्स जो स्कैम चल रहा है ऑफर लेटर्स का भी, इसलिए ऑफर लेटर भी आप चेक करवा सकते हैं आपके लोकल कंसल्टेंसी में। आप जिस सिटी से बिलोंग करते हो उस सिटी के आप कंसल्टेंसी में जाके आप वीज़ा के बारे में पता लगा सकते हैं और आपके ऑफर लेटर के बारे में पता लगा सकते हैं। वीज़ा के आप वेबसाइट पर जाके भी चेक कर सकते हैं, ऑफर लेटर के बारे में पता लगा सकते हैं आपके लोकल में ही चेक कर कर उसके बाद में आप जो भी प्रोसेस रहता है वो आगे बढ़वा सकते हैं। कहने का मतलब यही है दोस्तों, आपका टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। आप अच्छे से अच्छी जॉब में सिलेक्शन हो गए, जल्द से जल्द आपका डिपार्चर होना चाहिए, यही मैं कहना चाहता हूँ आपको। और कंसल्टेंसी का नेम भी दिया गया है, इधर देख सकते हैं आप। कोची केरला में office है, टेलीफोन नंबर है, licence consultancy thousand plus register office है। Office भले थाउजेंड प्लस रजिस्टर हो, फिर भी आपको एक बार चेक कर लेना है, रिव्यूज़ चेक कर लेना है, पब्लिक के रिव्यूज़, पब्लिक क्या बोल रही है क्या नहीं बोल के आप रिव्यूज़ चेक कर लेना है आपको। उसके बाद आपको सही लगे तो ही आप जॉब के लिए अप्लाई करना। ये ओमान के लिए रिक्वायरमेंट है, डायरेक्ट इंटरव्यू क्लाइंट के साथ में रहेगा। क्लाइंट आ रहे हैं एटीन्थ को त्रिची में। Tile mason, mason yes carpenter steel fixer के लिए रिक्वायरमेंट है। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर देना इनको, कॉन्टैक्ट नंबर है। और डायरेक्टली आप अप्लाई मत कर देना जॉब के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल कंपनी का नेम मेंशन किया होता है, फिर से मैं आपको बता रहा हूँ, कंपनी के बारे में चेक कर लेना, कंसल्टेंसी का रिव्यूज़ रीड कर लेना। अगर से कंसल्टेंसी कुछ भी आपको इधर डिटेल नहीं मेंशन किया है, जैसे कंसल्टेंसी का नेम इधर मेंशन नहीं किया गया है, फॉर एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ, मेंशन किया है लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल मेंशन नहीं किया है समझो, तो कॉन्टैक्ट नंबर ये डायरेक्टली आप इनसे कॉल कर लेना। फर्स्ट ऑल अप्लाई करने का प्रोसेस, कॉल करके इनसे पूछना कंसल्टेंसी का नेम पूछकर और रिक्वायरमेंट कौन सी ब्रांच में चल रही है बोल के पूछना। मतलब इंटरव्यू इसमें त्रिची में हो रहा है और इनकी ऑफिस भी त्रिची में ही है, लेकिन थोड़े कंसल्टेंसी ऐसी होती है त्रिची में ऑफिस होती है लेकिन इंटरव्यू आपका चेन्नई में होता है, बेंगलुरु में होता है, ऐसा इंटरव्यू होता है आपका इसमें से। इसलिए एक बार आप जो है पूछ लेना इनसे आपकी ऑफिस किधर है, कॉल करिएगा डायरेक्टली, कॉल करके रिक्वायरमेंट के बारे में पूछिएगा। ऐसा मैंने यूट्यूब में वीडियो देख किया, वही ऐसा मैंने यूट्यूब पर वीडियो देखा है रिक्वायरमेंट का, ये रिक्वायरमेंट के लिए मैं अप्लाई करना चाहता हूँ बोल के इनसे कॉल करके बात करना। बात करने के बाद में सारा जॉब का डिस्क्रिप्शन ले लेना इनसे, और अप्लाई करने का प्रोसेस भी आप पूछेंगे तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे देंगे कंसल्टेंसी के जो भी स्टाफ मेंबर। उसके बाद में आप इन्फॉर्मेशन सारी लेके आप वेट करना, वही बाद में कॉल बैक करता हूँ बोल रहा हूँ उनको कंसल्टेंसी वालों को, वही डॉक्यूमेंट सेंड करता हूँ बोल के बोल देना। उसके बाद में आप क्या करना है, आपको कंसल्टेंसी का नेम ले लेना है, नोट डाउन कर लेना है, कंसल्टेंसी का डिटेल एड्रेस जो है नोट डाउन कर लेना है आपको, और जॉब का डिस्क्रिप्शन जो भी होता है सर्विस चार्ज के बारे में सब सारा कुछ डिटेल आपको नोट डाउन कर लेना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको जो है डायरेक्टली गूगल पर जाके कंसल्टेंसी का नेम डायरेक्टली आपको टाइप कर देना है। टाइप कर कर उसके बाजू में सिटी भी ऐड करना है आपको, त्रिची बोल के, सिटी के हिसाब से। उसके बाद में आप क्या करना है, ऐड कर कर सर्च करेंगे तो आपको जो है बहुत सारे पब्लिक रिव्यूज़ आपको मिल जाएंगे, कमेंट्स भी मिल जाएंगे और रेटिंग्स मिल जाएगा आपको गूगल मैप्स की। गूगल एप्लीकेशन से भी कर सकते हैं आप, नॉर्मली ब्राउज़र से भी कर सकते हैं। उसके बाद में आप चेक करेंगे तो आपको सारे डिटेल मिल जाएगा। उसके बाद में आप फिर डायरेक्टली उनको कॉल बैक करना है आपको। अगर से आपको सही लगे, पॉजिटिव, ज़्यादातर पॉजिटिव आपको रिव्यूज़ मिले तो जल्द से जल्द आपको क्या करना है, आपके डॉक्यूमेंट इनको व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं। इनको पूछ लेना फर्स्ट और डॉक्यूमेंट मेल करना है, व्हाट्सअप करना है बोल के। उसके बाद में आपको डायरेक्टली क्या करना है, आपके डॉक्यूमेंट इनको सेंड कर देना है, व्हाट्सअप पर हो या मेल पर। उसके बाद में जो मेल करते हैं आप, मेल करने टाइम में सब्जेक्ट लाइन पर भी आपका जॉब का नेम मेंशन कर देना है। जॉब का नेम मेंशन कर कर जल्द से जल्द मेल कर देना। उसके बाद में आपका सीवी शॉर्टलिस्ट होने के बाद में कॉल बैक आ जाता है। उसके बाद में सारा कुछ जो प्रोसेस रहता है वो कंसल्टेंसी वाले आपको स्टेप बाय स्टेप आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। इंटरव्यू इसमें से एक क्लाइंट के साथ में एटीन्थ को हो रहा है त्रिची में, ऐसा सारा कुछ आपको डिटेल बताया जाएगा कंसल्टेंसी की तरफ से। उसका प्रोसेस हो जाए, उसके बाद में आपका वीज़ा आ जाएगा, प्रोसेस हो जाएगा, आप अर्जेंटली डिपार्चर हो जाएगा आपका। ऐसे कर लेना आपको, जो भी रिक्वायरमेंट आती है डायरेक्टली अप्लाई नहीं करना, कॉल करके इन्फॉर्मेशन सिर्फ लेना आपको, इन्फॉर्मेशन लेके रिसर्च करना है, रिसर्च कर कर जॉब के लिए अप्लाई करना। मतलब किधर भी आपको आपका टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए, किधर भी आपको किधर भी अप्लाई करके आप फंस नहीं जाना, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ा वेट कर लेना है, कॉल करके बात कर कर रिसर्च कर कर ही तभी का तभी आपको अप्लाई कर देना है जॉब के लिए। ओके दोस्तों, बढ़ते अगली रिक्वायरमेंट की तरफ। ये कुवैत के लिए रिक्वायरमेंट है, salesman, cashier, female, butcher, meat fish packer, helper के लिए रिक्वायरमेंट है। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए, ईमेल आईडी कॉन्टैक्ट नंबर है। और वीडियो को लाइक नहीं है तो प्लीज़ दोस्तों अभी से लाइक कर देना। लाइक करने से मैं मोटिवेट होता हूँ और भी अच्छे अच्छे जॉब के रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पर आते रहेंगे। और अच्छा सा एक कमेंट कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, जितना हो सके उतना शेयर कर देना।
और सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार प्लीज़ अभी से सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लेना। ये कतर के लिए रिक्वायरमेंट है, कतर में इनकी फैमिली है, फैमिली ड्राइवर्स के लिए रिक्वायरमेंट है दो बंदों के लिए। और E C R E C N R दोनों पासपोर्ट को लोग एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जॉब का क्राइटेरिया जो है इसमें से मिनिमम जो है थ्री से लेके फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए, एज फोर्टी के बिलो। दोनों पासपोर्ट को लोग एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। अकोमोडेशन ट्रांसपोर्टेशन है कंपनी की तरफ से। और आपके पास प्रेजेंट जो है कतर का लाइसेंस होना चाहिए, वैलिड होगा तो भी चलेगा, एक्सपायर होगा तो चलेगा। सीवी, पासपोर्ट कॉपी, सर्टिफिकेट, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट रहेंगे अच्छी तरह से स्कैनिंग करवा के मेल कर दीजिए। और मेल करने के टाइम पे सब्जेक्ट लाइन पर फिर से मैं आपको बता रहा हूँ, जो भी रिक्वायरमेंट होती हो अप्लाई करने के टाइम पे आप जो है, क्योंकि एक ही एक ही कंट्री के लिए नहीं, बहुत सारे कंट्री के लिए एक ही कंसल्टेंसी में जॉब की रिक्वायरमेंट आके होती है, इसलिए आप बेटर रहेगा आपको कंट्री का नेम ही मेंशन करेंगे तो बेटर रहेगा, नहीं तो आप सिर्फ आपका पोजीशन का नेम मेंशन कर देना। For example applying for house drivers के लिए आप जो मेंशन कर देना, फैमिली ड्राइवर, जो जॉब का पोजीशन है वो जॉब का पोजीशन का नेम ही आपको मेंशन करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके सारे डॉक्यूमेंट अटैच कीजिएगा मेल में। उसके बाद में जो सब्जेक्ट लाइन होता है मेल में, सब्जेक्ट लाइन पर अप्लाइंग फॉर फैमिली ड्राइवर करके मेंशन कर देना। उसके बाद में आप कुछ भी मेल टाइप कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी, रिक्वेस्ट कर सकते हैं जल्द से जल्द सीवी शॉर्ट लिस्ट होने का। उसके बाद में आपको जो है जल्द से जल्द कॉल बैक आ जाएगा कंसल्टेंसी की तरफ से, आपकी सीवी शॉर्ट लिस्ट जल्द से जल्द हो जाएगी। अगर से व्हाट्सअप करना है तो डायरेक्टली आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, लेकिन ज़रूर आप कंट्री का नेम भी मेंशन करना एंड आपका पोजीशन का नेम भी मेंशन करना, क्योंकि एक ही कंसल्टेंसी में बहुत सारे कंट्री के लिए एंड बहुत सारे पोजीशन की JOBS आती रहती है, इसलिए कंफ्यूज हो जाएंगे कंसल्टेंसी के लोग और आपको रिप्लाई ही नहीं देंगे, चेक कर कर भी रिप्लाई नहीं देंगे, क्योंकि क्लैरिटी से मेंशन किया होता है पोजीशन का नेम मेंशन करना बोल के। मेल आईडी है, कॉन्टैक्ट नंबर है, जॉब के लिए अप्लाई कीजिएगा। जो प्रीवियस के एक्सपीरियंस कैंडिडेट है, कतर का ड्राइविंग लाइसेंस है, वो लोग अप्लाई कीजिएगा। ये स्टील फिक्सर्स के लिए रिक्वायरमेंट है दुबई के लिए, एट आवर्स की ड्यूटी, ओटी कंपलसरी। इंटरव्यू फिफ्टीन को रहेगा क्लाइंट के साथ में। कॉन्टैक्ट नंबर है, कॉल करके बात करना, उसके बाद जॉब के लिए अप्लाई कर देना। ये ओमान के लिए requirement total free of cost requirement है। डायरेक्ट इंटरव्यू में से डायरेक्ट इंटरव्यू में से जो कोची में रहेगा एटीन्थ एंड नाइनटीन्थ को, दिल्ली में ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स को रहेगा। इंटरव्यू कंफर्म रहेगा, ये डायरेक्ट कंफर्म हो रहा है इंटरव्यू क्लाइंट के साथ में, क्लाइंट्स आ रहे हैं, डायरेक्ट इंटरव्यू रहेगा ये क्लाइंट के साथ में, कंफर्म इंटरव्यू रहेगा। इसमें बहुत सारे दिन से रिक्वायरमेंट का सीवी शॉर्ट लिस्टिंग चल रहा था, अभी डायरेक्ट इंटरव्यू होगा। फ्री रिक्वायरमेंट है टीचर्स के लिए।
आपकी सूटेबल जॉब लगी तो ही आप जॉब के लिए अप्लाई करना। जॉब के बारे में, जॉब के डिस्क्रिप्शन के बारे में चेक करना। बहुत सारे टीचर्स के लिए रिक्वायरमेंट है। TGT PRT English teacher, TGT PRT Hindi teacher, PGT TGT mathematics teacher, PGT chemistry teacher, PGT physics teacher, TGT science teacher, PGT TGT history teacher, geography teacher, accountancy, economics, computer science, Malayalam, dance, music, art, physical education, kindergarten, French librarian और NEET JEE teacher, student counsellor, secretary to principal. और यूजी पीजी डिग्री होनी चाहिए आपके पास। यूजी होगा तो चलेगा, पीजी होगा तो चलेगा। और सेम सब्जेक्ट का बीएड होना चाहिए मिनिमम फाइव ईयर एक्सपीरियंस के साथ में। सीबीएसई, आईजीसीएसई, आईसीएसई सिलेबस पे होना चाहिए। मतलब तीनों में से किसी एक सिलेबस का एक्सपीरियंस होगा तो चलेगा सेम सब्जेक्ट पे। डिग्री आपकी डिग्री आपकी इसमें से ओपन यूनिवर्सिटी भी नहीं होनी चाहिए, डिस्टेंस एजुकेशन भी नहीं होनी चाहिए, रेगुलर होना चाहिए। आप रेगुलर एजुकेशन के साथ में वन ईयर भी आपका वेस्ट होके नहीं होना चाहिए, मतलब कंटिन्यू होना चाहिए, गैप नहीं होना चाहिए डिस्टेंस, नहीं तो आप जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, एलिजिबल नहीं रहेंगे। और सैलरी भी इसमें से अच्छी रहेगी। अकोमोडेशन रहेगा, अकोमोडेशन के लिए इसमें से अलाउंस दिया जा रहा है आपको। इसमें से candidate can stay on their own, इसमें से अकोमोडेशन अलाउंस दिया जाएगा कैंडिडेट के लिए सेपरेटली। और एज लिमिट मैक्सिमम फोर्टी ईयर्स दी गई है। सैलरी रेंज इसमें से जो है थ्री फोर्टी फाइव ओमानी रियाल है पीआरटी के लिए, टीजीटी के लिए थ्री फिफ्टी फाइव ओमानी रियाल, जो पीजीटी है उनके लिए four hundred and five Omani riyal रहेगी per month salary. Email ID है, व्हाट्सअप नंबर है, रिसर्च कीजिएगा कंसल्टेंसी के बारे में, उसके बाद जॉब के लिए अप्लाई कर दीजिए। CV, certificates, passport copy scanning करवाइएगा और सेंड कर दीजिएगा इनको। सब्जेक्ट लाइन पर आपका जॉब का नेम मेंशन कीजिएगा, उसके बाद में मेल कर दीजिए। कंफर्म में इंटरव्यू हो रहा है दोस्तों, अभी का अभी जॉब के लिए अप्लाई किया। फ्री रिक्वायरमेंट है ओमान के लिए, टीचर्स के लिए रिक्वायरमेंट है। ये FREE VISA की रिक्वायरमेंट है। रेस्टोरेंट है इनका ओमान के अंदर, कुक, जे आर कुक, डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए। ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर, सारा कुछ डिटेल है। ये रिक्वायरमेंट लीडिंग कैटरिंग कंपनी का जॉब है, ओमान के लिए FREE VISA है। South Indian cooks, assistant cook, junior cook, continental cook के लिए रिक्वायरमेंट है। डॉक्यूमेंट आपके सेंड कर दीजिए, ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर है। कुछ भी आपको डाउट है तो मुझे कमेंट में भी पूछ सकते हैं, डायरेक्टली आप कॉल करके कंसल्टेंसी से भी बात कर सकते हैं।
आज की वीडियो में बस इतना है दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखना दोस्तों। Good bye, take care.